Lord Krishna Naman my all sweet dear student, Lord Krishna Naman to all. प्यारे विद्यार्थियों, अब हम बात करेंगे एलईडी के बारे में। You may use an LED instead of a bulb to detect electric current for LED glow even when a weak electric current flow through it. It needs less current than a bulb to glow. These are two terminal called leads attached to a LED. इसे मतलब एलईडी को कम करंट की आवश्यकता होती है, ठीक है। One lead is slightly longer than the other. पहली लीड जो होती है वो लंबी होती है, while connecting to a circuit, जो एक सर्किट से जुड़ी रहती है। This lead is connected to the positive terminal. यह लीड जो है पॉजिटिव टर्मिनल यानी धनात्मक टर्मिनल से जुड़ी रहती है ऑफ द बैटरी, बैटरी के। The shorter lead is connected to the negative terminal, और जो शॉर्टर यानी छोटी लीड होती है वो नेगेटिव टर्मिनल से बैटरी के जुड़ी रहती है। You will find that solution that contain a noticeable amount of bases soda water, acid, lemon juice and salt are good conductor of electricity. आपको पहले से ही पता है ये सब जो है गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। Distilled water does not conduct electricity, neither does kerosene और शुगर वाटर। कौन-कौन है ऐसे जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर सकते हैं? तो उनमें सबसे, आ, पहले आएगा आपका डिस्टिल्ड वाटर और केरोसिन यानी कि मिट्टी का तेल, शुगर वाटर यानी कि घुला हुआ, आ, मतलब जैसे नहीं हम लोग, आ, चाशनी बना लेते हैं, मतलब वाटर में हम बड़ी मात्रा में शुगर, अ, मिला के और उसमें रसगुल्ले डुबो डुबो के खाते हैं। भाई रसगुल्ले के नाम पे तो सबके मुंह में पानी आ जाएगा, है ना, आना भी चाहिए। हमने आपको बताया भी था रसगुल्ला की स्टोरी कि जब हम खाते हैं तो स्वादिष्ट होता है और डाइजेस्ट होने के बाद तो आप जानते ही हैं, है ना student. Tap water has trace of salt and hence conducts electricity and make the bulb glowing faintly. जो टैप वाटर है, टोंटी का पानी है, ट्रेस ऑफ साल्ट, उसमें कुछ मिनरल्स होते हैं, एंड हेंस कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, और ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकता है, makes the bulb glow faintly, यानी कि बल्ब यहाँ पर पूरी तरह से नहीं जलेगा, फेंटली जलेगा, ठीक है। This is why it is not safe to touch electric appliance with wet hands. आपसे बोला जाता है कि गीले हाथ से नहाने के बाद आप इलेक्ट्रिक एप्लियंस को टच ना करें, क्योंकि आप जब नहाकर आते हैं तो आपकी बॉडी कंडक्टिव हो जाती है पानी की वजह से। पानी में क्या था ऐसा, मिनरल्स थे, है ना, टैप वाटर। आप डिस्टिल वाटर से तो नहाएंगे नहीं।
Water has impurities that conduct electricity. Water के अंदर इम्प्योरिटीज होती हैं, अशुद्धियाँ होती हैं, मिनरल्स एंड मिनरल्स होते हैं। When our hand is wet, जब हमारे हाथ गीले होते हैं, the current easily pass through it, तो जो धारा है, विद्युत धारा, करंट जो है इजीली पास हो जाता है। It and give an electric shock, और आपको इलेक्ट्रिक शॉक लग जाता है। अच्छा, हमें जल्दी से लिख के बताओ कितने बच्चों को फील हुआ ये इलेक्ट्रिक शॉक, ठीक है? तो हमें प्लीज़ बताइए, और यदि आप चाहते हैं तो हमारे पास अपना इंसिडेंट जो है रिकॉर्ड करके भेजिए, हमें भी तो पता चले कि आज हम इतना इंटरेस्टिंग टॉपिक पढ़ रहे हैं, ठीक है? आप प्लीज़ हमें अपने बारे में बताइए कि कब आपको इलेक्ट्रिक शॉक या झटका लगा, ठीक है? चलो अब एक एक्टिविटी कर लेते हैं एलईडी बल्ब के लिए, ठीक है? LED bulb because of heating effect of current. LED bulb जलता है हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट से। कौन से इफेक्ट से? करंट के हीटिंग इफेक्ट से। The filament of bulb get heated, यानी कि एलईडी का जो फिलामेंट है वो हीटेड हो जाता है, एंड it start glowing, और ये ग्लो करना स्टार्ट कर देता है, चमकना स्टार्ट कर देता है। Sometime it happens that the circuit is complete but the bulb does not glow. कभी-कभी ऐसा होता है कि सर्किट तो कंप्लीट है लेकिन बल्ब नहीं जलता। भाई बल्ब क्यों नहीं जलता? चलो हम दिमाग लगाते हैं। As it is not heated sufficiently due to weak current. भाई जब तक सफिशिएंट हीट नहीं होगा बल्ब कैसे ग्लो कर जाएगा? करंट तो जा रहा है, है ना, अम, फिर भी करंट तो जा रहा है लेकिन आपका जो, अ, फिलामेंट है वो हीटेड नहीं हुआ तो करंट पास नहीं होगा। We can also make use of magnetic effect of current to test conductivity of solution. आपको पता है कि चुंबकीय प्रभाव, विद्युत धारा का जो चुंबकीय प्रभाव है उसका भी हम टेस्ट कंडक्टिविटी के लिए करेंगे। सॉल्यूशन की कंडक्टिविटी के लिए हम विद्युत धारा का, अ, जो, अ, मैग्नेटिक इफेक्ट जो है, चुंबकीय प्रभाव, उसे हम चेक करेंगे। When a current flow in wire, जब किसी तार में करंट, करंट फ्लो होता है, a compass needle placed due to the wire show deflection. अगर उस वायर के पास हम कंपास निडल ले जाते हैं और ये कंपास निडल क्या करेगा, हमें बताएगा कि कहाँ पर विद्युत क्षेत्र है, इलेक्ट्रिक फील्ड है, और ये जहाँ भी इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वहाँ अपनी जो सुई है उसे एकदम से रीड आउट करके डिफ्लेक्ट कर देगा, आपको दिखाएगा कि यहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट है।
We can make a tester, तो आप टेस्टर का यूज करते हैं using the magnetic effect of current, जो कि मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट के द्वारा आपको पता चलता है। And like an LED it could also be use to test conductivity of different liquids. आप एलईडी का यूज करते हैं अलग-अलग लिक्विड की कंडक्टिविटी को चेक करने में। प्यारे विद्यार्थियों, जितनी भी एक्टिविटी हैं, अगर आपके पास बैटरीज हैं तो आप करिए, प्लीज एसी करंट से आप कोई भी एक्टिविटीज चैप्टर की नहीं करेंगे। मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं, ठीक है, मैं नहीं चाहता कि आपको शौक लगे, ठीक है। To make your own tester, क्या आप अपना खुद का टेस्टर बना सकते हैं? चलो देखते हैं। टेक आ मैच बॉक्स, हमारे, हमने, हम, आपने एक माचिस की डिब्बी ले ली। Discard the cover and keep only the tray, आप, अ, कवर को हटा दो, केवल ट्रे को रखिए अपने पास। Place a small compass inside the tray, एक छोटी सी कंपास भी रखिए। रैप आ कंडक्टिंग वायर, और उसके चारों तरफ कंडक्टिंग वायर को लगा दीजिए। To the terminal of a battery, और बैटरी के टर्मिनल से जोड़ दीजिए। Leave the other end free, दूसरा एंड फ्री छोड़ दीजिए। Take another piece of wire and connect to it, और दूसरा जो वायर है उसमें दूसरा जो, अ, पीस है वो कनेक्ट कर दीजिए। To the other terminal of the battery leaving, और दूसरा टर्मिनल जो बैटरी का उसे भी आप खाली छोड़ दीजिए। द अदर एंड फ्री, जब ये दूसरा एंड फ्री रहेगा, now join the free end to two wire, और दोनों में जो फ्री एंड थे उन्हें जोड़ दीजिए। The compass needle show deflection, uh, compass needle जो है यहाँ डिफ्लेक्शन दिखाएगी। Your tester is ready, आपका टेस्टर रेडी है। If you dip the two free end in a solution, अगर आप दोनों के दोनों एंड किसी सॉल्यूशन में डालोगे, एक प्लस का होगा एक माइनस का होगा, एक कैथोड होगा एक एनोड होगा, है ना students. You will see the deflection of compass needle, तो आपको क्या दिखाई देगा स्टूडेंट्स? कंपास निडल का डिफ्लेक्शन, यानी कि कंपास निडल यहाँ पर घूमती हुई नजर आएगी। प्यारे विद्यार्थियों, आपके सामने ये डायग्राम है, प्लीज जल्दी से बनाइए और मेरे पास भेजिए, ठीक है। मेरी जो बात स्टूडेंट सुन के और तुरंत रिप्लाई करते हैं, तुरंत, अ, भेजते हैं, आप सभी बहुत अच्छे हैं, क्योंकि आप सभी भेजते हैं, कोई ऐसा है ही नहीं जो ना भेजता हो। हमारी क्लास में सबसे ज्यादा बच्चे प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। Thank you for this dear student. What make certain liquid conduct electricity?
ठीक है। You have already studying that the movement of charge particle constitute electric current. The flow of electron is called electric current. आप चिल्ला चिल्ला के बोलते थे क्लास में, आपको याद है? इलेक्ट्रिक करंट की डेफिनेशन क्या बताते थे आप? The flow of electron is called electric current. कहीं से भी इलेक्ट्रॉन गुजर रहे हैं बड़ी मात्रा में तो वहां पर विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। ठीक है। You know that the smaller particle of the matter is atom. संसार में सबसे छोटा पार्टिकल जो है उसे हम एटम कहते हैं, परमाणु कहते हैं, परम अणु, सबसे छोटा अणु यानी कि सबसे छोटा पार्टिकल एटम है। और एटम के अंदर भी सेंटर में नाभिक होता है जिसे न्यूक्लियस कहते हैं, और नाभिक पर प्लस चार्ज होता है, धनात्मक आवेश होता है, क्योंकि यहाँ पर एक न्यूट्रॉन और एक प्रोटॉन होता है। प्रोटॉन पे तो प्लस चार्ज हो गया, न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज ही नहीं है, न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं है, प्रोटॉन पर प्लस चार्ज है, इसलिए नाभिक का चार्ज प्लस का हो गया। और इसके चारों तरफ ऑर्बिट है, के एल एम एन, हमने आपको सिखाया था स्टूडेंट, हमारे सभी स्टूडेंट जानते हैं, हमने सबकी क्लास ली थी सेवेंथ में, मैंने आपको पहले ही बता दिया था इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इनकी डिस्कवरी के बारे में मैंने आपसे कहा था। ईट पर नाच, ई माने इलेक्ट्रॉन, टा माने थॉमसन, पा माने प्रोटॉन, रा माने रदरफोर्ड, ना माने न्यूट्रॉन, चा माने चैडविक। ईट पर नाच आपको एक ट्रिक बताई थी जिससे आपने तीनों के वैज्ञानिक यानी कि खोजकर्ता आपने याद कर लिए थे। प्यारे विद्यार्थियों, नाभिक जो है प्लस चार्ज वाला है, क्योंकि proton one H one, proton को कैसे हमने सिंबल दिखाया था आपको, वन एच वन। इलेक्ट्रॉन का सिंबल क्या बताया था आपको, ई निगेटिव, और न्यूट्रॉन का सिंबल क्या था, zero N one, zero N one. Electron का चार्ज हमने आपको बताया था माइनस के वन पॉइंट सिक्स गुणा दस की घात माइनस के उन्नीस कूलाम, माइनस का one point six into ten to the power minus के नाइनटीन कूलाम, ये एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज है। एक प्रोटॉन का चार्ज प्लस के one point six into ten to the power minus के नाइनटीन कूलाम, ये एक प्लस चार्ज है, और न्यूट्रॉन का नो चार्ज है। प्यारे विद्यार्थियों, थैंक यू।